बाप के मरने के पाद बेटे ने मा को पुराने गर में शोर कर आ गया खुद साल में एक चकल लगा लेता था एक दिन पुराने गर से उसे काल आई कि आपकी वालदा की तब्यद बहुत खराब है बेटा गया देखा वालदा की तव्यत वाकई में बहुत खराब थी वो मोत के करीब थी बेटे ने पुशा मा मैं तेरे लिए क्या कर सकता हूँ मा बोली बेटा इस पुराने घर में पंखे नहीं है तुम यहां पंखे लगा दो बेटा हेरान और परिशान होके बोला मा अपने इतनी उमर यहां गुजार दी अब मोत के करीब आपने यह फरमाश की मा बोली बेटा मैंने तो अपनी जिंदगी गुजार ली पर एक डर है कि कल को जब तेरे बचे तुझे यहां शोर कर चले जाएंगे तो तुझ घरमी बरदाश नहीं कर पाएगा मेरे लाल बेटे ने जब यह पास तुनी तो बेटे के पेरों तले जमी निकल गई वो अपने आपको आज तक माफ नहीं कर पाया दोस्तों मा तब रोती है जब बेटा खाना नहीं खाता और मा आज भी रोती है जब बेटा खाना नहीं देता एक मा से दस बेटे पल जाते हैं मगर दस बेटों से एक मा नहीं पली जाती वा जी वा कुछ याद कर जब तु भज़पन में अपने आपका वजन नहीं उठा पाता था और चलते चलते गिर जाता था तो तब तुम्हारी मा तुम्हें संबाज देती तुम्हें चलना सिखाती थी और हाँ जब ठंड में रात को तीन चार बजे बिस्तर पर पिशाप करते थे तो वो तुमारी माँ अपनी गेरी नींद को शोर कर तुमें आराम की नींद सुला देती थी और अगर आज तुम बड़े हो तू माँ पर चिला रहे हो उसको बोज समझ रहे शरुम नहीं आती यह सब करते हुए अपनी माँ के साथ अगर वो चाती तो तुम्हारा बचबन में ही गला दबा सकती थी पर वो मा है, मा के लिए उसका बचा उसकी जाम से भी ज्यादा प्यारा होता है खुद को चाहे कितिनी ही तकलीफ हो, मा अपनी उलाद को तकलीफ में नहीं देख सकती दोस्तों, आज मेरी आप सबसे रुक्वेस्ट है, कि मा के लिए सब को छोड़ देना लेकिन कभी किसी के लिए मा को मत छोड़ना, क्योंकि जब मा रोती है ना, तो फरिष्टों को भी रोना आ जाता है अगर आज इस वीडियो के बाद भी तुमारी आखें नहीं खुली, तो समझ जाना कि तुम्हें एक जिन्दा लाश हो और अगर तुम्हें मा के प्यार का इससास हो गया है, तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ग्या पता, आपके एक शेयर करने पर किसी और के अंदर भी मा के प्यार का इससास हो जाए, मा के प्यार का इससास हो जाए शेयर चार